नेपाल के बस हाथसे में सितामरी के बैरगनिया के रहने वाले दो यूवकों की पहचान की गई है दोनों मित्र हैं, दोनों एक साथ काठमांडू जा रहे थे उसमें रिसिपाल का सब बरामत कर लिया गया है हालाकि वीवेक का सब अभी भी बरामत नहीं हुई है बताया जा रहा है कि रिसिपाल का घटनास्थल से 50 किलोमीटर की दूरी पर सब बरामत की गई है मिरित्त के पिता ने बताया कि रिसिपाल अपने मजले भाई के साथ काठमांडू में जेनरल स्टोर दुकान में काम करता था वहीं अपनी पत्नी को लाने के लिए घर आ रहा था इसी दोरान अपने मित्र विवेक के साथ घटना का सिकार हो गया सिता मरी से नियूजेटी लोकल के लिए भरत चौबे की रिपोर्ट